चलो बनाते हैं ब्रिक वाली आइसक्रीम, वो भी सस्ते में। तो वो कैसे सस्ते में बन पाएगी मैं बताती हूँ। तो मैं यहाँ पे लेके आई हूँ weikfield का बटर स्कॉच का icecreammix. और पता है इसमें कुछ खास करना नहीं है, आपको लेना है मिल्क, उसको हल्का फुल्का बॉईल कर लेना है और पूरा पैकेट इसमें पलट देना है। और उसके बाद बस तीन मिनट तक इसको चलाते जाना है। और इसमें रंग है ना वो गजब दिख रहा है और ना बहुत ही अच्छी अरोमा आ रही है। अब इसको मैंने ना तीन घंटे फ्रीज़र में रखा है और उसके बाद निकाल कर इसको अच्छे से ना मैंने ब्लेंड किया है। और जैसे ही मैंने इसको ब्लेंड करना शुरू किया ना, ये देख रहे हो आप कितना ज़्यादा ये फ्लफी सा हो गया है। मतलब पूरी जो आइसक्रीम थी अभी बिल्कुल नॉर्मल सी लग रही थी और अब एकदम फूल गई है। अब इसको फ्रीजर में चार पाँच घंटे डालकर चैन की नींद से सो जाओ। उसके बाद जब उठोगे ना तो ये जमी हुई मिलेगी। और इसके बाद क्या करना है ना, मैंने इसको पानी के ऊपर रखा था, पर आप इसको ऐसा मत रखना, आप आराम से इसको बाहर थोड़ी देर छोड़ना, उसके बाद ना आप इसे निकालना। और भाई ये देखो लग रही है ना बिल्कुल बाजार जैसी। और पता है इसका टेस्ट भी ना बहुत ही ज़्यादा गजब है। मैं चली खाने।